Hello everyone, welcome to my YouTube channel. In this video we start worksheet number 1 of chapter 5 percentage and its applications of class 6th. Uh, question number 1 is what percentage rupee 63 of rupee 90. तो यहाँ पर ये मैं इसको क्वेश्चन कराने से पहले आपको बता दूं कि इससे पहले वाली जो chapter-5 की, इससे पहले मैं कुछ वीडियोस डाल चुकी हूँ, उसमें मैंने आपको जो इसमें चैप्टर स्टार्ट जहाँ पर होता है इंट्रोडक्शन में आपको कुछ क्वेश्चन दिए होते हैं डू यू रिमेंबर, वो मैंने आपको इससे पहले करवाए हैं। और हम इस वीडियो में स्टार्ट कर रहे हैं worksheet नंबर 1 और इसका ये क्वेश्चन नंबर 1। तो इसमें देखें क्या है, what Percentage. अब हमें Percentage यहाँ पर फाइंड करनी है, मीन्स जो आपका आंसर आएगा उसमें आपका किसका सिंबल आना चाहिए, Percentage का सिंबल आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ देखिए 63% ऑफ रुपी 90, ठीक है। तो आप यहाँ से देखिए, आप पहले लिखोगे रुपी 63, ठीक है, ऑफ रुपी 90। अब आपको क्या करना है, आपको बताना है कि 63 90 का कितना परसेंट है, ठीक है। क्या फाइंड करना है, रुपी 63 ऑफ रुपी 90। अब आप यहाँ पर देखो कि जब भी हमें ऐसे Percentage फाइंड करनी हो तो ऊपर तो हमें वो चीज़ लेनी है कि जैसे यहाँ पर टोटल कंप्लीट चीज़ कितनी है, 90, ठीक है। Rupee 63 of rupee 90 means जैसे मान लीजिए कि आपके पास टोटल कितने हैं, 90 रुपीज़ है, ठीक है। आपके पास टोटल कितने हैं, 90 रुपीज़ है। आपके फ्रेंड ने आपसे आपको कहा कि मुझे कुछ रुपीज़ दे दो, तो आपने उसमें से 63 रुपीज़ उनको दे दिए हैं, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे कि आप Percentage निकालो कि कितने परसेंट आपने दे दिए हैं, तो मीन्स रुपी 63 दिए हैं, तो आप ऊपर तो लिखोगे रुपी 63 और बाय में वो चीज़ आएगी जो कंप्लीट चीज़ है, और कंप्लीट कितना था, 90, तो हम बाय में लिखेंगे 90, ठीक है, 63 ऑफ 90, ठीक है। जैसे हम लिखते थे पर सेंट, तो नीचे परसेंट मीन सेंट कंप्लीट चीज़ होती थी, तो कंप्लीट चीज़ कहाँ आती थी, नीचे, ठीक है। तो ये 100 का, ये 90 कहाँ जाएगा, नीचे। अब हमें इसकी क्या करनी है, what percent is means हमें क्या बनाना है, Percentage बनानी है। तो मीन्स मेरा आंसर में क्या आना चाहिए, Percentage आनी चाहिए। तो जब भी आंसर में Percentage लेकर आनी है तो हम 100 कहाँ लगाते हैं, ऊपर, ठीक है। तो यहाँ से 0 से 0 कैंसिल करें, 9 के टेबल में देखो 63 जरूर आता होगा, नाइन वन ज़ार नाइन, नाइन सेवन ज़ार सिक्सटी थ्री। तो यहाँ पर इनको मल्टीप्लाई करो, 7 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, 70%, ठीक है। तो ये पार्ट का आंसर आया हमारा 70%। नेक्स्ट है 80 लीटर ऑफ 240 लीटर है, सेम। अब ये सारे ही क्वेश्चन एक जैसे ही हैं, तो यहाँ से लिखेंगे 80 लीटर नहीं लिखना, उसको बाद में लिखेंगे 80 लीटर ऑफ 240 लीटर, ठीक है। मतलब टोटल कंप्लीट चीज़ 240 है, उसमें से हमने कितना लिया है, 80 लीटर, ठीक है। तो 80 ऊपर आएगा और कंप्लीट चीज़ कहाँ लिखी जाएगी, नीचे। अब Percentage बनाने में मल्टीप्लाई 100 कर दो, ठीक है, और जो आंसर आएगा वो किस में आ जाएगा, Percentage में। 0 से 0 कैंसिल करो, देखो 8 की टेबल में 24 आता होगा, एट वन ज़ार एट, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो हमारा आया है hundred divided by three percent. चाहो तो इसका आंसर यही दे सकते हैं, लेकिन हम इसको क्या करेंगे, मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। हंड्रेड और डिवाइड कर दो थ्री से, थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री थ्री ज़ार नाइन, ठीक है, और वन रिमाइंडर। अब इसको मिक्स फ्रैक्शन बनाएंगे तो देखो क्या करना है, इसका एक तरीका होता है, आप यहाँ पर एक ऐसे ये डैश जैसा होता है ऐसे लगा लो, ठीक है। आपका आंसर कितना आया है, थर्टी थ्री, ठीक है। जैसे हम जब इसको डिवाइड करते हैं तो या तो जो हम यहाँ या ऊपर लिख देते हैं उसको हम क्या कहते हैं, जैसे मान लीजिए पूरा डिवाइड होता है तो आप आंसर क्या कहते हैं कि आंसर कितना है थर्टी थ्री, तो उसको तो आप इसको लिखोगे इसके आगे, ठीक है। अब बच्चों को कन्फ्यूज़न होता है कि इस थ्री को ऊपर लिखूं या वन को ऊपर लिखूं, तो आप याद रखोगे नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, ठीक है। क्या याद रखना है, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे। तो नीचे क्या है वन, तो ये तो कहाँ जाएगा ऊपर, और यहाँ पर इस पूरे क्वेश्चन में ऊपर क्या लिखा हुआ था, यहाँ पर ये थ्री, ऊपर वाला कहाँ जाएगा नीचे, तो आंसर आ जाएगा thirty three into one by three percent. Sixteen of two fifty, तो यहाँ लिखेंगे sixteen of two fifty means complete चीज़ है टू फिफ्टी, तो कंप्लीट चीज़ हमेशा कहाँ आती है नीचे, और इसको Percentage बनाना है मीन्स मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दो, जो आंसर आएगा वो किस में आ जाएगा Percentage में, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल करो। अब इसको आप देखो फाइव की टेबल में टेन और ट्वेंटी फाइव दोनों आते हैं, फाइव टू ज़ार टेन, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो यहाँ से कितना और कैंसिल नहीं हो रहा है, सिक्सटीन टू ज़ार thirty two divided by five percent, तो थर्टी टू को फाइव से डिवाइड करो, five six are thirty, remainder two. Mix fraction में कन्वर्ट करेंगे तो मैंने अभी भी आपको बताया है, जो आंसर आता है उसको आगे लिखो, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, six into two by five percent. Two hundred centimetre of one metre, ठीक है। अब पहले तो हम क्या करेंगे, आपकी एक तो आपको ये पता होना चाहिए कि दो जो भी आपकी क्वांटिटी दी हुई है, जैसे यहाँ पर टू हंड्रेड सेंटीमीटर है और यहाँ पर वन मीटर, वो दोनों सेम होने चाहिए। तो वन मीटर की हम क्या कर लेंगे, सेंटीमीटर बना लेंगे। तो वन मीटर किसके इक्वल होता है, वन हंड्रेड सेंटीमीटर। मीन्स मैं इसको यहाँ पर कट करके क्या लिख दूँ, वन हंड्रेड सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब आप यहाँ देखें क्या आएगा, two hundred centimetre of one hundred centimetre. तो ऑफ के बाद वाली जो चीज़ है उसको कहाँ लिखते हैं, नीचे, ठीक है। ऑफ के बाद जो भी चीज़ आएगी उसको कहाँ लिखा जाएगा, नीचे। Two hundred centimetre of one hundred centimetre means of के बाद वाली चीज़ कहाँ आएगी, नीचे, मल्टीप्लाई हंड्रेड और यहाँ से आ जाएगा Percentage. वन हंड्रेड से वन हंड्रेड कैंसिल, तो आंसर आएगा टू हंड्रेड परसेंट।
Thirteen weeks of one year. अब यहाँ पर वीक्स हैं और यहाँ वन ईयर, तो वन ईयर, वन ईयर में कितने वीक्स होते हैं? फिफ्टी टू वीक्स, ठीक है। सेम आपके दोनों सेम होने चाहिए, यहाँ वीक्स हैं तो यहाँ पर भी वीक्स हो, तो यहाँ पर आ जाएगा थर्टीन डिवाइडेड बाय फिफ्टी टू। आप इसको कैंसिल ना करें, आप यहाँ लिख कर दिखा दें ऐसे, one year is equal to fifty two weeks, ठीक है। थर्टीन डिवाइडेड बाय कितना आ जाएगा, fifty two into one hundred, ठीक है। अब थर्टीन की टेबल में फिफ्टी टू आता है, थर्टीन वन ज़ार थर्टीन, थर्टीन फोर ज़ार फिफ्टी टू। ऐसे ही फोर और फिफ्टी को कैंसिल कर लो, फोर को टू से कैंसिल करेंगे टू आएगा, और फिफ्टी को कैंसिल करेंगे तो हंड्रेड को कैंसिल करेंगे तो फिफ्टी, टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, टू फाइव ज़ार टेन, मीन्स फिफ्टी का हाफ करेंगे ट्वेंटी फाइव, तो आंसर आएगा वन है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट। नेक्स्ट है one dozen of one score. अब आपकी दोनों ही चीज़ें यहाँ पर अलग हैं, ठीक है। तो वन डजन पहले आप देखिए क्या होता है, वन डजन। आप कभी बनाना लेने गए होंगे तो आपने बोला होगा वन डजन, एक दर्जन दे दो। तो दर्जन मीन्स डजन में कितनी होती है, ट्वेल्व थिंग्स, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी करवाया है। वन स्कोर, वन स्कोर में कितनी होती हैं, ट्वेंटी थिंग्स, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर वन डजन की जगह हम क्या लिख लेंगे, ट्वेल्व थिंग्स, और वन स्कोर की जगह कितनी आ जाएंगी, ट्वेंटी। इसको अब Percentage में कन्वर्ट करना है। अब twelve things of twenty things, तो ऑफ के बाद जो चीज़ आएगी वो कहाँ आएगी, नीचे, और मल्टीप्लाई हंड्रेड आ जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, Percentage. ट्वेंटी फाइव ज़ार हंड्रेड, ट्वेल्व फाइव ज़ार सिक्सटी परसेंट, ठीक है। तो यहाँ इसका कोई आंसर आया है सिक्सटी परसेंट। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। अगर किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much.